नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरा आज के नई वीडियो में। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? I hope ठीक ही हो, भगवान आप लोगों को स्वस्थ रखे, मस्त रखे। दोस्तों आज के जो वीडियो का टॉपिक है वो है lazypay card के बारे में कि lazypay की ऐप में दोस्तों एक नई अपडेट आई है, दोस्तों नया फीचर ऐड हुआ है। अब आप लोग lazypay की ऐप से, lazypay की कार्ड से दोस्तों कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं तो दोस्तों उसको आप लोग EMI में जो है कन्वर्ट कर सकते हैं। आप लोगों को दिख रहा होगा यहाँ पर क्रैश कर crunch this month, split your bigger spends into hassle free EMI, show me how. अब दोस्तों आपको मैं इसी के बारे में बताने वाला हूँ कि आपको जो ये EMI convert वाला जो ऑप्शन है वो कहाँ पर जाकर मिलने वाला है। साथ ही साथ दोस्तों क्या आप लोगों को कोई भी चार्ज लगता है या नहीं लगता अगर आप लोग EMI में कन्वर्ट करते हैं तो। और दोस्तों थर्ड जो है कि आप लोग इसकी EMI जो है वो कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, सब आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उसके लिए आपको वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी। वहीं बता दूँ अगर वीडियो पर नए हैं, चैनल पर नए हैं तो वीडियो कर दिए लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, ताकि मेरी वीडियोज़ की अपडेट जो है वो आप लोगों को मिलती रहे। दोस्तों बता दूं कि आप लोगों को ये ऑप्शन जो है कहां पर मिलने वाला है। दोस्तों आप लोगों को ऑप्शन जो है, आप लोग जैसी ऐप खोलेंगे आपको सबसे ऊपर ये वाला सेक्शन शो हो जाएगा, split your bigger spend into hassle free EMI। या फिर अगर ऊपर शो नहीं होकर सबसे नीचे अगर आप लोग दोस्तों जाएंगे, ऐप में स्क्रॉल करेंगे सबसे नीचे जाकर, तो आप लोगों को दिख जाएगा यहाँ पर convert your transactions to EMI। दोस्तों आप लोगों को दिख गया। अब यहाँ पे सेक्शन आप लोगों को जो कन्वर्ट कराने वाला सेक्शन EMI का आप लोगों को कहाँ पर मिलने वाला है। अब दोस्तों बता दूं कि आप लोग इसको EMI में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, मिनिमम कितने की ट्रांजैक्शन को EMI में कन्वर्ट कर सकते हैं। दोस्तों इन लोगों ने यहाँ बता रखा है कि कम से कम तीन हज़ार रुपये की ट्रांजैक्शन जो होगी वही उसकी EMI convert करा सकते हैं। तीन हज़ार रुपये से नीचे की जो EMI होगी, सॉरी तीन हज़ार से नीचे की जो ट्रांजैक्शन होगी उसकी EMI आप लोग कन्वर्ट नहीं करवा सकते हैं। अब दोस्तों बता दूं कि आप लोगों को क्या कोई चार्ज लगने वाला है इसमें। दोस्तों इन लोगों ने बताया है अगर आप लोग पहली बार जो है EMI convert करेंगे तो आप लोगों को सौ रुपये जो है चार्ज लगने वाला है। यहाँ लगा है there is any convenience fee, there is a hundred rupees convenience fee which will be included in your first EMI installment, this installment will be added to your next bill. दोस्तों मतलब जो भी आप EMI बनवाते हैं हर बार आपको पहली EMI में सौ रुपये जो है कन्वेंस फी लगेगा। जब भी आप लोग EMI convert कराएंगे तो जब भी स्टार्टिंग में पहली EMI जो आपकी आएगी आप लोगों को सौ रुपये जो है कन्वेंस फी इसमें लगने वाला है। अब तो बता दूं कि आप लोग जो है EMI इसमें कैसे कन्वर्ट करा सकते हैं, तो इन लोगों ने बता रखा है how it works. Pick any transaction over three thousand, बताया आप लोगों की तीन हज़ार से ऊपर की ट्रांजैक्शन को आप लोग जो है EMI में कन्वर्ट करा सकते हैं। उसके बाद लिखा है choose an EMI plan that suits you. उसके बाद दोस्तों आप लोगों ने जो भी ट्रांजैक्शन आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे उसके बाद आपने इनका जो EMI plan है वो सिलेक्ट करना है जो आप लोगों को सूट करे, तीन महीने का, चार महीने का या छः महीने का, जो भी इन लोगों ने दे रखा होगा। उसके बाद दोस्तों आप लोगों ने क्या करना है, pay your EMI on the first of every month. जैसे दोस्तों आप लोग EMI को कन्वर्ट कर लेंगे हर महीने की पहली तारीख को यानी एक तारीख को दोस्तों आप लोगों को EMI जो है वो पे करनी पड़ेगी।
अब दोस्तों कुछ यहाँ पर इन लोगों ने क्वेश्चंस के आंसर दिए है। Which transaction I can split into EMI, you can split your card and UPI if eligible transaction that are more than 3000 into EMI. दोस्तों इन लोगों ने बता रखा है कि आप लोग जो है जो कार्ड से ट्रांजैक्शन करते हैं और यूपीआई से भी ट्रांजैक्शन करते हैं, जिन लोगों को यूपीआई का एक्सेस मिला हुआ है वो दोनों ही दोस्तों अपने जो ट्रांजैक्शंस है, जो भी खर्चे हैं जो उन लोगों ने करे हैं, उनको ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हैं। We don't allow splitting into EMI for gold purchase, betting और अदर हाई रिस्क ट्रांजैक्शन। दोस्तों अगर आप लोग गोल्ड परचेज करते हैं या दोस्तों इन लोगों को लगता है बैटिंग करते हैं या फिर दोस्तों कोई भी आपने जो हाई ट्रांजैक्शंस कर रखी होगी उनको दोस्तों ये लोग जो है ईएमआई में कन्वर्ट नहीं करने वाले। उसके बाद दोस्तों इन लोगों ने बोला can I split transaction that already in my bill into EMI. दोस्तों जहां पर इन लोगों का एक ऑप्शन होता है स्प्लिट ईएमआई, यानी आप मिनिमम पे का जो होता है तो उसमें पूछा गया है कि क्या मिनिमम ड्यू पे अमाउंट होता है, जो मिनिमम ड्यू पे अमाउंट करते हैं उसको भी हम लोग ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इन लोगों ने लिखा है right now you can only split transaction that have not been billed yet, don't worry we are working on opening this up for all transaction. तो यानी मिनिमम पे ड्यू अगर आप लोगों ने चूज कर रखा है तो उसको आप लोग ईएमआई में कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था पूरा इनका नई अपडेट कि आप लोग जो है ईएमआई में कैसे कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं और कहां पर जाकर आपको ऑप्शन मिलने वाला है, साथ ही चार्ज क्या लगने वाला है, सब मैंने आपको बता दिया है। दोस्तों सेपरेट एक वीडियो बनाऊंगा, खुद मैं तीन हज़ार से ऊपर की ट्रांजेक्शन करके खुद ईएमआई कन्वर्ट करूंगा और बताऊंगा कि कितने कितने मंथ बिलिंग प्लान पे, कितने मंथ के प्लान पर क्या क्या चार्ज आप लोगों को लगने वाला है, उसके अलग से आपको एक वीडियो मिल जाएगी। तो बाकी दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।